स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं। इसमें मैं हायर मैथमेटिक्स पढ़ाता हूं और हायर मैथमेटिक्स अगर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछी जाती है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है, यहाँ पे जाके मेरे group theory and real analysis, complex and इसमें मैं बताना चाहता हूँ लीनियर अलजेब्रा भी बहुत अच्छा कंटेंट मैंने अपलोड कर रखा है, तो वो आप जाके देख लीजिए। इसमें मैं आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ Sylow Second Theorem. इसमें Sylow First Theorem मैंने आपको बताया था और Sylow First Theorem का अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो प्लीज एक बार आई पे जाके देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज मैं आपके सामने बताऊंगा कि Sylow Second Theorem क्या है और कैसे इसको हम यहाँ पे समझ सकते हैं। सो इसमें Sylow Second Theorem को समझने से पहले हमें यहाँ पे कॉन्जुगेट सब ग्रुप का Concept समझना पड़ेगा। इसमें कॉन्जुगेट सब ग्रुप का मतलब यहाँ पे कॉन्जुगेट एलिमेंट टाइप का ही Concept होता है। कॉन्जुगेट एलिमेंट पे मैंने काफी अच्छा वीडियो अपलोड कर रखा है, तो वो भी आप जाके मेरे यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में आई पे आप मिल जाएगा। इसमें देखिए कॉन्जुगेट सब ग्रुप क्या होता है। Let G be the group and H is sub group of G, then set X inverse H X, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं H X inverse H X for H belongs to H for some X belongs to G is conjugate G and it is called a conjugate sub group of H. मतलब होता क्या है, अगर हमारे पास कोई ग्रुप है, उसका कोई सब ग्रुप एच है एंड हमें यह पता लगाना है कि ये जो एच सब ग्रुप है इसका कॉन्जुगेट सब ग्रुप क्या होगा, तो आप ग्रुप का एक एलिमेंट लेंगे और उस सब ग्रुप के साथ इस तरह से ऑपरेशन लगाएंगे, जो हमारे पास सब ग्रुप मिलेगा वो इस एच का क्या होगा, कॉन्जुगेट सब ग्रुप होगा। इसमें मैं आपको बताना चाहता हूं, let H and K are the two sub group of G, then X inverse H X is equal to K आ रहा, तो एच के का यहाँ पे क्या होता है, कॉन्जुगेट होता है या के एच का कॉन्जुगेट होता है, राइट। इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। इसमें मैं बताना चाहता हूं कि Example लेते हैं Z4। इसमें Z4 में हमारे पास ये मोडुलो एडिशन मोडुलो 4 है, 0 1 2 3 एलिमेंट है। हमने इसका सब ग्रुप लिया 0 2। हमें यह पता लगाना है कि यार ये जो एच सब ग्रुप है 0 2, इसका कॉन्जुगेट सब ग्रुप क्या होगा। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें एक एलिमेंट लेना है इस ग्रुप का और इसके साथ इसका हम ऑपरेशन लगाएंगे। मान लीजिए एक एलिमेंट हमने 1 लिया, 1 का इनवर्स 3 होता है, बाय केली टेबल हम समझ सकते हैं। इसमें हम लेंगे x इनवर्स एच एक्स निकालेंगे, चूंकि हमारे पास ये एडिशन मॉडुलो है तो हमारे पास जो ऑपरेशन होगा वो प्लस होगा, तो इसमें x inverse plus H plus X लेंगे। इसमें एक्स इनवर्स हमारे पास 3 है, एच हमारे पास क्या दे रखा है इसमें 0 2 है एंड एक्स हमारे पास 1 है। इसमें यहाँ पे एच में एक बार 0 रखेंगे, एक बार 2 रखेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 0 2 आ रहा। इसका मतलब ये हुआ कि एक्स इनवर्स एच एक्स की वैल्यू वापस एच आ रही है, मतलब ये खुद खुद के साथ क्या होगा, कॉन्जुगेट होगा, मतलब ये एक सेल्फ कॉन्जुगेट सब ग्रुप होगा। इसमें कोई भी ग्रुप अगर हमारे पास साइक्लिक है तो उसके जितने भी सब ग्रुप्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, सेल्फ कॉन्जुगेट होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे हम इसको समझ भी सकते हैं। अब इसमें हम Sylow Second Theorem को समझने की कोशिश करते हैं कि यार Sylow Second Theorem बोलती क्या है। अगर कोई भी हमारे पास ग्रुप है उसके जितने भी पी सब ग्रुप होते हैं या पीएसएसजी होते हैं वो सब एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, कॉन्जुगेट होता है, है ना। यही हमारे पास यहाँ पे Sylow Second Theorem बोलती है कि let Sylow P S S G of a finite group G are conjugate in G if P and Q are the two P S S G. सुनिए पी एस एस जी है ना, अगर हमारे पास ये कोई टू पी एस एस जी है, है ना, of G, then either P is equal to Y inverse Q Y और Q is equal to X inverse P X, right. तो ये P और Q एक दूसरे के साथ क्या होंगे, कॉन्जुगेटिव। पर इसमें मैं बताना चाहता हूं कि या तो सबके सब टू एस एस जी होने चाहिए या सबके सब थ्री, मतलब सबका ऑर्डर हमारे पास क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, राइट। ये समझने की जरूरत है। हमने एक Example लिया एस थ्री का। एस थ्री जो एक परमुटेशन ग्रुप है, इसमें मैंने काफी अच्छा कंटेंट अपलोड कर रखा है, तो आई टैब या लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख सकते हैं। हमारे पास एस थ्री जो होता है उसमें इस टाइप के हमारे पास क्या होते हैं, एलिमेंट होते हैं। हम जानते हैं यहाँ पे कि हमारे पास टू ऑर्डर के जो सब ग्रुप होते हैं वो कितने होते हैं। इसमें एक तो एच वन हम लेंगे यहाँ पे, आइडेंटिटी वन टू आएगा, है ना। फिर हम जानते हैं एच टू हमारे पास ये आएगा, आइडेंटिटी वन थ्री आएगा, है ना। एक हमारे पास आता है एच थ्री आइडेंटिटी एंड ये आता है हमारे पास टू थ्री। इसमें एक एच फोर और हमारे पास सब ग्रुप होता है जिसमें आइडेंटिटी एंड हमारे पास थ्री ऑर्डर के एलिमेंट आ जाते हैं, that is one two three and one three two. तो यहाँ पे Sylow Theorem ये बोलती है कि जितने भी टू एस एस जी है, ये टू एस एस जी हमारे पास तीन मिलेंगे, राइट। ये आपस में क्या होता है, कॉन्जुगेट होता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो एस थ्री का ऑर्डर होता है वो हमारे पास यहाँ पे सिक्स होता है, या इसको हम टू इंटू थ्री लिख सकते हैं। हम जानते हैं two divide six but two square does not divide six. इसी टाइप से three divide six but three square does not divide six, मतलब यहाँ पे हमारे पास टू एस एस जी होगा और थ्री एस एस जी होगा। अब टू एस एस जी कितने होंगे, थ्री एस एस जी कितने होंगे, इसको हम साइलो थर्ड थ्योरम में समझ समझेंगे। हमारे पास कितने टू एस एस जी होंगे, कितने थ्री एस एस जी होंगे, इसको हम साइलो थर्ड थ्योरम में समझेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पे टू एस एस जी होंगे वो थ्री होंगे और थ्री एस एस जी हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, यूनिक होगा। अब जितने भी टू एस एस जी होंगे वो सब एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, कॉन्जुगेट करेंगे। ये साइलो हमारे पास सेकंड थ्योरम बोलती है। हम प्रूव करके बताएंगे कि वाकई में ये ऐसा होता है। सो इसमें फर्स्ट केस लेते हैं। इसमें फर्स्ट केस में मान लीजिए एच वन हमारे पास वन टू है, है ना, एंड एच थ्री हमारे पास आई वन थ्री है। ये दो सब ग्रुप हमने लिया, राइट। एक एलिमेंट हमने लिया वन टू थ्री, है ना, एक एलिमेंट हमने टू थ्री लिया जो इन दोनों में नहीं है, है ना, दोनों में हो भी सकता है, कोई इशू नहीं है ना। हमने टू थ्री एलिमेंट लिया, फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, x inverse H one X निकालेंगे। एच वन यहाँ पे ये निकालेंगे, चूंकि हमारे पास ये मल्टीप्लीकेशन में ये ग्रुप बनता है तो हम यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन लगवाएंगे। तो इसमें एच वन में हम यहाँ पे एक बार आई लिखेंगे, फिर हमारे पास वन टू लिखेंगे। चूंकि हमारे पास एक्स इन एक्स हमारे पास एलिमेंट टू थ्री है तो इसका इनवर्स भी टू थ्री होता है, क्योंकि टू ऑर्डर का एलिमेंट है तो इनवर्स खुद ही होगा इसका, राइट, परमुटेशन के अंदर, राइट। इसका जब ऑपरेशन लगाएंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, आई वन थ्री आ गया। तो आप देख रहे हो एच वन में हमने एक ग्रुप का एलिमेंट टू थ्री लिया और इसका ऑपरेशन लगाया तो हमारे पास ये एच टू आ गया, मतलब एच वन एच टू के साथ यहाँ पे क्या होगा, कॉन्जुगेट होगा। इसी तरीके से हम यहाँ पे H one one I one two लिया और एच थ्री हमारे पास आइडेंटिटी टू थ्री लिया। हमने एक एलिमेंट लिया जो इन दोनों में नहीं है और तीसरा है, है ना, वन थ्री, राइट। अब हमने यहाँ पे इसका x inverse H one X लिया, एच वन एच वन हमारे पास यहाँ पे ये दे रखा है, एक बार आइडेंटिटी लगाएंगे, एक बार वन टू लगाएंगे, ऑपरेशन लगाएंगे तो यहाँ पे पास एच थ्री आ रहा है, मतलब एच वन एच थ्री का क्या हो जाएगा हमारे पास, कॉन्जुगेट सब ग्रुप हो जाएगा।
इसी तरीके से हम यहाँ पे केस थ्री देख सकते हैं। इसमें हमने एच टू लिया, एच थ्री लिया और एक एलिमेंट लिया जो इन दोनों में नहीं है, दैट इज वन टू। इसमें हमने x inverse H two x लिया, दैट इज वन टू, और यहाँ पे एक बार आइडेंटिटी लिया, एक बार वन थ्री लिया। ऑपरेशन लगाएंगे तो हमारे पास ये आएगा, मतलब एच टू एच थ्री के साथ यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉन्जुगेट हो रहा है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे जितने भी हमारे पास टू ऑर्डर के सब ग्रुप्स हो रहे हैं like H one, H two, H three, ये सब हमारे पास क्या हो रहे हैं यहाँ पे कॉन्जुगेट हो रहे हैं, है ना। मतलब ये जितने भी टू एस एस जी होते हैं वो सब हमारे पास यहाँ पे क्या होते हैं, कॉन्जुगेट होते हैं। अब बात करेंगे सुन थ्री एस एस जी के बारे में। तो यार एस थ्री के अंदर जो थ्री एस एस जी होता है वो यूनिक होता है, और अगर कोई भी सब ग्रुप किसी ग्रुप का यूनिक होता है तो वो खुद ही खुद के साथ क्या होता है, कॉन्जुगेट होता है। तो यहाँ पे ये सेल्फ कॉन्जुगेट होगा। मतलब अगर हमारे पास एच, एच फोर की बात करें जो कि थ्री ऑर्डर का है, तो एक्स इनवर्स एच फोर एक्स निकालेंगे तो भैया वो एच फोर के बराबर ही आएगा, क्योंकि हमारे पास ये थ्री एस एस जी और एक यूनिक है, तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, सेल्फ कॉन्जुगेट हो जाएगा। अब बात करेंगे सुन यहाँ पे एक और example, that is Klein's four group. इस क्लीन्स फोर ग्रुप का ऑर्डर हमारे पास फोर होता है, इसमें हर एलिमेंट एक दूसरे का क्या होता है, इनवर्स होता है, मतलब सेल्फ इनवर्स होता है, और एक अबिलियन ग्रुप होता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका जो ऑर्डर होता है वो हमारे पास क्या होता है, फोर होता है। इसको हम लिख सकते हैं टू स्क्वायर। हम जानते हैं यहाँ पे कि टू स्क्वायर फोर को डिवाइड करता है, पर टू क्यूब फोर को डिवाइड नहीं करता है। तो यहाँ पे टू एस एस जी होगा एंड वो टू एस एस जी का जो ऑर्डर होगा वो हमारे पास कितना होगा, टू स्क्वायर मतलब फोर होगा, राइट। तो यहाँ पे टू एस एस जी होगा और उसका ऑर्डर फोर होगा, और जो ये टू एस एस जी होगा ये यूनिक होगा, राइट। और जब भी कोई ग्रुप, जब भी कोई सब ग्रुप यूनिक होता है तो वो हमेशा क्या होता है, सेल्फ कॉन्जुगेट होता है। तो सुनिए खुद खुद के साथ क्या करेगा, कॉन्जुगेट करेगा, है ना। तो Sylow Theorem को हम यहाँ पे इजीली इस तरह से समझ सकते हैं। अब बात करेंगे सुन एक और Example, दैट इज Z6। सुन मैं बताया था कि ये Z6 जो होता है ये मॉडुलो ग्रुप है हमारे पास, और जब भी कोई हमारे पास इस तरह का कोई ग्रुप होता है तो वो हमेशा क्या होता है स्टूडेंट, साइक्लिक होता है। कोई भी ग्रुप अगर साइक्लिक है तो उसके जितने भी सब ग्रुप्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, यूनिक होते हैं, और वो यूनिक पीएसएसजी होंगे तो वो खुद खुद के साथ क्या करेंगे, सेल्फ कॉन्जुगेट करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम समझ सकते हैं। So student, thank you so much for watching me. और कैसी लगी आपको ये वीडियो प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। जो Sylow Second Theorem है इस पे काफी कुछ समझाने की मैंने कोशिश करी, और कुल मिला के सीधा सीधा मतलब यही है कि जितने भी पीएसएसजी होते हैं वो सब एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, यहाँ पे कॉन्जुगेट करते हैं सेम ऑर्डर के। ये आपको समझने की जरूरत है। इस थर्ड थ्योरम में आपके सामने बहुत ही जल्दी लेके आने वाला हूं। लास्ट में मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं, इस पूरी Group Theory की प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे दिख जाएगी। सुनिए Sylow First Theorem का पूरा का पूरा आ, मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है, ये आप देख लीजिए। सुनिए यहाँ पे जाके आप मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर T I F R, N B H M, C S I R NET, GATE, I I T JAM, जितने भी एग्जाम उन सबकी दुनिया भर की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताते रहिए कैसा लग रहा है मेरा कंटेंट आपको। धन्यवाद आप सभी का।